के वाल राजा चोधरी आपके सामने फिर से हाजिर उमीद है आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और मेरा जो वीडियो हैं उसको बहुत एंज्वाइ कर रहे होंगे और उससे बहुत कुछ सीख रहे होंगे आप और हलाकि आपका काफी कुछ जो है रिस्पॉंस मुझे मिल रहा है और काफी लोगों ने मुझे DM बे किया है काफी कुछ पूछा भी है मुझे मेरे मैसेंजर में उन्होंने काफी कुछ पूछा मैंने उन लोगों को मैंने रिस्पॉंस भी किया है मैंने रिप्लाई भी किया है मैंने और उन लोगों को बताया है उन्हों का बहुत कुछ query थी, बहुत उनके questions से, वो मैंने बताया उनको किस तरीके से कैसे उनको problem हो रहा था, वो problem मैंने sort out किया, तो आपको भी, अगर कोई भी problem हो, बिल्कुल मत सोचिए, आप मुझे facebook messenger में मुझे मुझे से पूछिए, मुझे insta में मुझे game करिये और youtube में जो comment box में आप अपना please valuable comments आप जरूर आप दीजिए, तो हम 7 episode इससे पहले बना चुके हैं, this is 8th episode, 8th and 8th episode में हमने आपको 7th episode में हमने आपको बताया था, एक song, छोटा सा song, F major पे मैंने बताया था कि किस तरीके से उसको play होगा, हलांकि सारे chords उसमें नहीं use हुए, तो उसमें सिर्फ तीन chord ही use हुए, F major, B flat major and C major, तो actually कोई भी song एक play करने के लिए minimum आपको 2 chord minimum जानना ज़रूरी है आपको, एक है major chord और एक है minor chord, तो आज हम आपको chord 2, मतलब minor chord हम आपको बताएंगे, कि minor chord किस तरीके से आप play करेंगे, और minor chord में, तो let's go, तो minor chord हमने आपको बताया था कि अगर आपने chord 1, major chord अगर आपने learn कर लिया, तो minor chord या इसके आगे जो भी chords हैं आपको play करने के लिए कोई भी problem नहीं होगा, सिर्फ formula, मैं आपको formula बताऊंगा, वो formula पे आप major chord रख देंगे, तो automatically वो chord play होने लगेगा, तो अब minor chord के लिए formula क्या है, minor chord के लिए formula यह है, जो second main note होता है, second main note, जैसे C, E, G, अगर C major का C, E, G है, C, E, G, E, second note है, उसका one semitone down, come back, वापस आना है आपको, जैसे C major, यह है second main note, यह one semitone down, this is C minor, आप जहाँ पे E में थे, वो E flat हो गया, तो यह आपका C minor chord हो गया, right, जैसे यह D major chord है, D major यह second note है, यह one semitone down, means F हो गया, this is D, F and A, right, E, यह second note है, यह G आजाएगा, E, G, B, यह E minor हो जाएगा, F minor, F, A, C major होता है, यह second note है, यह note यहाँ आजाएगा, one semitone down, यह नीचे की तरफ आएँगे आप, तो यह F minor हो जाएगा, G major, यह G major है, यह second note है, इसको one semitone down, यह हो जाएगा आपका, G minor, then A major, this is second note, A, C sharp, E, आपको पता ही होगा, A, C sharp, E, C sharp second note है, इसका one semitone down, C हो गया, तो A, C, E, यह A minor हो गया, ओके, then B, this is B major, यह second note है, इसको one semitone down कर देंगे, B minor, this is B minor, B, D, and F sharp, then C again, C, और C, D sharp, and G, A, C minor हो गया, इसको भी हम 4 by 4, beat पे हम इसको practice करेंगे, सबसे पहले, क्योंकि एकदम से आप play नहीं कर सकते हैं, आप, आपको play करने के लिए, सबसे पहले, आपको अच्छी तरीके से मालूँ होना चाहिए, कि minor कैसे play होगा, जैसे यह C major है, यह C minor है, कोई formula लगाई है, कोई problem नहीं है, यह F major है, यह down हो जाएगा, यह D minor हो गया, यह E major है, यह E minor हो जाएगा, बिल्कुल इसी तरीके से आप जो half note है, C sharp, यह C sharp major है, यह C sharp major, यह second note है, और यह C sharp minor हो गया, यह D sharp है, यह second note है, यह D sharp minor हो गया, यह F sharp है, यह second note है, यह F sharp minor हो गया, यह D sharp है, G sharp C and D sharp है, यह second note है, यह B में आ जाएगा, C का B में आ जाएगा, तो यह G sharp minor है, and then B flat, B flat, यह B flat, D and F, B flat, D and F, यह second note है, second note, यह D flat और C sharp हो जाएगा, तो B flat, C sharp and F, यह B flat minor, मैं फिर से आपको half note का minor chord बता रहा हूँ, यह C sharp major है, यह C sharp minor आ जाएगा, यह D sharp major है, यह D sharp minor हो गया, यह, then F sharp, यह F sharp major है, यह F sharp minor है, फिर यह G sharp major है, यह G sharp minor है, क्योंकि यह C का B हो जाएगा, then B flat और A sharp, B flat, D and F, B flat, D and F, यह second note है, second note, यह C sharp हो जाएगा, तो minor chord भी बहुत easy है, आपने देखा, कि यह स्रिफ formula based है, अगर आपने यह formula में major chord को डाल दिया, तो सारे chords जो है, वो minor में convert हो गया, minor हो गया, अब आपको यह चीज धीरे धीरे practice करना है, कैसे, जब आप पूरा सीख जाएंगे, मैं उस समय की बात बता रहा हूँ, जैसे, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, count करके आपको बजाना है इवन जो half note का C sharp ये C sharp major minor this is C sharp minor 1 2 3 4 now D sharp minor ये major A minor 1 2 3 4 okay now F sharp F sharp major and F sharp minor 1 2 3 4 G sharp ये G sharp major है और ये G sharp minor B हो जाएगा C का B 1 2 3 4 and B flat this is B flat B flat major and B flat minor is this 1 2 3 4 ठीक है I hope आपको समझ में आया होगा बिल्कुल भी tough नहीं है लोग बोलते हैं कि प्यानो अरे यार प्यानो बजाना बहुत ही tough है यार प्यानो में ये चीज नहीं है वो नहीं समझ में आ रहा हो आप देखिए अब तक जो 7 एपिसोड तक जो आप देख रहे हैं 7 एपिसोड में कहीं भी आपको कोई problem फील हुआ नहीं हुआ होगा क्योंकि मैंने इस तरीके से सिखाया ही नहीं आपको आपको देखे कितना easy way में और आगे भी मैं जैसे आपको song play करना सिखाऊँगा या और भी कुछ advanced level की चीज़े मैं आपको बताऊँगा वो भी बहुत ही आसानिस है आप finally देखिएगा दीरे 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 आप बहुत कुछ जान गए हैं बहुत कुछ सीख गए हैं तो वो चीज़ मैं आपको हर चीज सिखाऊँगा हर चीज देन इसका use मैं minor chord का कैसे use होगा किस तरीके से फिर मैं आपको बताऊँगा chord 2, chord 3, chord 4, chord 5, chord 6, chord 7, chord 8, 9 और ऐसे इस तरीके से मैं आपको सारे chords बताऊँगा तो उमीद है आपको अच्छा लगा होगा जानके आपको बहुत you must be very happy और इसी खुशी के साथ और मैं भी बहुत खुश हूँ और आप लोग को समझ में आ रहा है और इस तरीके का मैं जो ट्यूटोरियल बना रहा हूँ लेकिन मैं फिर लास्ट में आप लोगों से फिर से मैं वही चीज कहूँगा कि प्लीज फ्रेंज मुझे और थोड़ सा सपोर्ट करें और थोड़ से प्याद अपने फ्रेंज को अपने फैंلी फ्रेंज को अपने जितने भी अपने कॉलिक्स को सब को बोलिए कि मेरा वीडियो देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, उसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाईए, जिसे कि आपको आगे का कोई भी मेरा नया वीडियो आता है लेकिन अच्छे वीडियो से आपको अच्छी चीजे सीखने को मिलेगी मैं जिस तरह कि मैं आपको इंटेइन कर रहा हूँ, मैं आपको सिखा रहा हूँ, मैं आपको अच्छे गाने में प्ले कर रहा हूँ बहुत लोगों के बहुत मेरे सब्सक्राइबर बहुत फ्रेंड जो मेरे सब्सक्राइबर भी नहीं है वो लोगी बोलते हैं कि यार यह यह सॉंग प्ले करो यह यह मैं उन लोगों के सॉंग्स में प्ले कर रहा हूं मैं सारे चाहे वो नया हो चाहे वो पुराना हो कोई भी सौंग सा बताइए अगर मुझे आता होगा जरूर अगर मुझे आता होगा जरूर अगर मुझे लोग बोलते हैं कि जैसे साउथ के तमिल तेलूगू में कुछ मेरे सबस्क्राइबर हैं वो बोलने की तो मैं पोशिश कर रहा हूँ, my उसको भी प्लेय करने के लिए बंगला गानेशने के लिए लोग बोलते हैं गुज़राती गानेश, मुझे काफी आते हैं कि मैं डांडिया भी करता हूँ और गुज़राती के मेरे पास कम कम 500-600 गाने मुझे आते हैं और उन में से मैं आपको जरूर गुजराती गाने भी मैं प्ले करके मैं आपको दिखाऊंगा, सुनाऊंगा भी मैं, जितने भी मेरे गुजरात से मेरे सब्सक्राइबर हैं, मेरे फ्रेंस हैं, उन लोग भी अच्छा लगेगा, तो 100% मैं इसको मेरे दिमाग में है, मैं धीरे दीरे हर चीज थोड़ा से मुझे time चाहिए मैं धीरी दीरे हर चीज मैं आप लोग के सामने पेश करूँगा, ये मेरा वादा है, मेरा दावा है तो till then, thank you so much friends, आप लोग बहुत मुझे प्यार दे रहे हैं बहुत support कर रहे हैं, आगे भी और थोड़ा से support करते रहे हैं, till then thank you so much, love you friends